सो जुलाई मंथ का एंड हमारे लिए profitable नोट पे हुआ। आज का दिन banknifty के expiry का दिन भी हमारे लिए profitable दिन रहा। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो 12,984 रुपीस का profit हमें आज के दिन हुआ है। दो ट्रेड लिए थे, मैं आपको ऑर्डर बुक के अंदर ले जाकर दिखाऊंगा किस तरह से मैंने ट्रेड लिया और इसके साथ क्योंकि आज के जो profit है उसका पोस्टिंग कल होने वाला है। सो अगर आपको मेरे पूरे जुलाई मंथ का रिजल्ट चाहिए, approximately 8% return on our capital we have got, 8% return in a month, right? अगर आपको मेरा पूरा जुलाई महीने का समरी चाहिए, किस तरह से ट्रेड किया, क्या ट्रेड किया, कितने, कौन से दिन क्या profit क्या लॉस हुआ, सब कुछ अगर आपको चाहिए, एक बार please pause the video and type July in the comment box. Come on, come on, I will do this video for you complete. पूरे मंथ का समरी, पूरे मंथ का मेरा पीएनएल, कितना ब्रोकरेज चार्जेस लगा, कितने अदर चार्जेस लगे, कितना घर पे आया, everything I will do it for you. अगर आप मेरे लिए इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जुलाई टाइप कर रहे हो तो thank you so much. I hope you would have done that. So now I again take it to PNL screen. 12,984 का profit हुआ। Now I take it to order book and I show which orders I did. तो सबसे पहला मेरा ट्रेड बना 10:25 को। देखिए, मैं रोज कह रहा हूं, बार बार कहता हूं कि आप ना अपने सेटअप का इंतजार कीजिए, आप अपने ट्रेड का वेट कीजिए, आपको आपका ट्रेड जरूर मिलेगा। I know आप में से काफी ट्रेडर्स ऐसे होते हैं जिनको 9:15 को मार्केट स्टार्ट होता है, 9:20, 9:25, 9:30. If they don't get trade they feel like oh my god, मैंने तो आज जिंदगी में कुछ किया ही नहीं because I have not traded and it's 9:30. It's not like that my dear. You can get your trade at 10, 11, 12, 1, 2, even you can get the best of your trade at 3 PM, right? अगर आप इस बात से अग्री करते हैं तो फिर एक बार अग्री कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कर देना। तो 10:25 को मैंने पहले ट्रेड लिया, 51,600 का कॉल बाय किया जो मेरा हेजिंग लेग था, इंश्योरेंस लेग था। इफेक्टिवली मैं बेरिश पोजीशन बनाना चाहता था, my view was bearish at that point of time, और उसके लिए हमने 51,500 का कॉल सेल किया। तो ये मेरा एक हेज बन गया, 51,500 का कॉल सेल, 51,600 का कॉल बाय। इस तरह से मैंने अपनी पोजीशन को हेज करी, एक बेरिश व्यू बनाया banknifty में 40 लॉट्स के साथ with 40 lots. So now I will take it to the chart and I will show you कि 10:25 को ऐसा तो क्या हुआ जो मैंने वहां पे बेरिश पोजीशन बनाई, राइट? देखिए जरा, इट इज वेरी इंटरेस्टिंग। आज का दिन यहाँ पे ओपन होता है, थोड़ा ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता है, रेंज बाउंड होता है। अब यहाँ पे ना पहली 15 मिनट की रेंज ब्रेक होती है 10:10 को, that is on a bullish note. अब आप कहोगे सर पिछले दो दिन से तो आपने यही 15 मिनट की रेंज ब्रेकआउट पे ट्रेड लिया था और आपने अच्छा पैसा बनाया था, तो आज जब 15 मिनट की रेंज ब्रेक हुई तब आपने बुलिश ट्रेड क्यों नहीं लिया? Do you have the question? Type why in the comment box. So for that I will take it to the hourly chart and I will show something very very amazing. दोस्तों जब आवरली चार्ट के ऊपर मैं of course support resistance draw करता हूं तो मैंने यहाँ पे देखा था कि यार यहाँ पे तीन कैंडल के बीच एक गैप बना हुआ, ये मेरी सबसे फेवरेट strategy है, सबसे प्यारी strategy है, तीन कैंडल के बीच का गैप। तो तीन कैंडल के बीच आवरली चार्ट में गैप बना हुआ था और अगर आप देखो तो अब आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली यू नो इसके लिए मैंने यहाँ पे बुलिश ट्रेड नहीं लिया क्योंकि मुझे पता था कि वहां पे एक बेरिश गैप बना हुआ है। तो 10:15 टू 10:20 वाला कैंडल एक बार यू नो लोगों ट्रैप कर दिया कि अब वो ऊपर जा रहा है, but then next candle was a bearish candle 10:20 to 10:85 वाला कैंडल। जब ये कैंडल क्लोज हुआ तब मैंने बेरिश ट्रेड ले लिया, 51,600 का कॉल बाय करके 51,500 का कॉल सेल कर लिया। फिर थोड़ा साइडवेज हो गया and then this huge bearish candle came. इस एक कैंडल की वजह से ही मेरा जो Profit चार पांच हजार चल रहा था वो 19,000 के आसपास पहुंच गया। थोड़ा वापस से रिकवरी किया तो मैंने यहाँ पे जब ये कंसोलिडेट करने लगा तब 14,346 के Profit को मैंने बुक कर लिया वहां पे। और दूसरा ट्रेड मेरा बना 232 को मैंने 51,500 का कॉल सेल किया। इफेक्टिवली मैंने वहां पे एक बेरिश पोजीशन बनाया था। फिर से वही थियरी थी, तीन कैंडल के बीच का गैप। तो यहाँ पे तीन कैंडल के बीच गैप बना था, यहाँ पे बार बार उसको रिजेक्ट कर रहा था, तो मैंने वहां पे एक शॉर्ट ट्रेड बनाया था एसएल के साथ। तो वहां पे मेरा 10 पॉइंट का एसएल हिट हो गया and from that we stopped our trading because I always believe that you should take your profit home rather than keep gambling with the profit and taking loss home. I hope you loved the video and again I'm telling you, अगर आपको मेरा पूरा जुलाई मंथ का रिजल्ट समरी देखना है please type July in the comment box. मिलता हूं अगले वीडियो के अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया।